नमस्कार दोस्तों, Seema's Stop में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अचारी भिंडी बनाकर बताऊंगी। भिंडी हम लोग बहुत तरीके से बनाते हैं, लेकिन अचारी भिंडी का एक अपना टेस्ट होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने छोटी-छोटी भिंडियाँ ले ली हैं और इनको धोकर, पोंछकर और इनको खड़ा-खड़ा चीर लिया है। एक भिंडी के दो-दो टुकड़े खड़े-खड़े चीर लिए हैं। अब मैंने ये मसाला लिया है, डेढ़ चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चाय का चम्मच सौंफ, तीन चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच अमचूर और छः सात कलियाँ लहसुन की। अब देखिए, एक बड़े साइज़ के प्याज मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और जो मसाला आपको दिखाया था वो सूखा ग्राइंड कर लिया है लहसुन के साथ मिक्सी में। अब मैं गैस पर कढ़ाई गरम करूँगी, उसमें आधा कप तेल डालूँगी। एक पाव भिंडी में आधा कप तेल आराम से पड़ जाएगा। तेल गरम होने पे उसमें जो मैंने प्याज काट के रखी है, प्याज बहुत महीन नहीं काटी है, आप देख रहे हैं ठीक ठीक टुकड़े काटे हैं। अब इसमें भिंडी मिला लेंगे। प्याज को भूनना बिल्कुल नहीं है, गरम तेल में प्याज डालने के बाद तुरंत ही भिंडी डाल देंगे, भूनने का काम बाद में होगा। अब इसमें स्वाद के हिसाब से नमक मिलाइए और जो हमने ड्राई मसाला पीस के रखा है लहसुन के साथ वो इसमें ऊपर से डाल दीजिए और लो फ्लेम पे फ्लेम करके और इसको ढक दीजिए पाँच मिनट के लिए। फ्लेम बिल्कुल लो रहेगी। पाँच मिनट के बाद खोलिए और इसको ऊपर नीचे करके मसाला, भिंडी, प्याज सब मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद एक बार फिर ढकिए दो मिनट के लिए। दो तीन मिनट बाद ये आप ढक रहे हैं, फिर दो तीन मिनट बाद इसको फिर खोल दीजिएगा। अब ये दो मिनट बाद खोल दिया है। अब ये भिंडी धीमी आंच पर, लो फ्लेम पर पंद्रह दस पंद्रह मिनट तक धीमे आंच पे भुनती रहेगी। अब इसकी प्याज मसाले सब अब भुनेंगे। आप देखिए, आधा कप तेल डाला था लेकिन कहीं भी तेल आपको एक्स्ट्रा नहीं दिख रहा है। यही इस सब्ज़ी की खासियत है। ये सब्ज़ी जल्दी ख़राब नहीं होती है। सफ़र में, पिकनिक में आप इसको ले जा सकते हैं। हस्बैंड के लंच बॉक्स में, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में इसको रख सकते हैं। पूड़ी और पराठे के साथ इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। ये देखिए, धीमी आंच पर मैं इसको भून रही हूँ। कम से कम दस पंद्रह मिनट इसको लो फ्लेम पे ऐसे ही खुला भुनने देते हैं, तभी इसमें बढ़िया टेस्ट आता है और इसका प्याज और मसाला बढ़िया सा भुन जाता है। अब देखिए, ये बनके तैयार हो गई है। इसको गैस मैंने ऑफ़ कर दी है और थोड़ी देर गर्म कढ़ाई में ही पड़ा रहने दिया है। अब ये तैयार हो गया है। इसको मैंने बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। देखिए कितना सुंदर लुक है इसका, उतना ही इसका अच्छा टेस्ट है।
इसको आप लंच बॉक्स में, टिफ़िन बॉक्स में तो रख ही सकते हैं। बाकी अगर लंच की थाली के लिए भी ये बहुत अच्छी सब्ज़ी है। दाल, रायता के साथ सूखी सब्ज़ी, चपाती और चावल के साथ इसको लंच की थाली सजाइए। बहुत ही टेस्टी भिंडी है। आशा है आपको बहुत पसंद आएगी। So thank you for watching. अगली बार मैं नई रेसिपी के साथ आपसे मिलूँगी। Thank.